हेलो, नमस्ते। आज हम बात करेंगे एक ऐसी शख्सियत के बारे में जिन्होंने सीमित संसाधनों में विपरीत परिस्थितियों में शिक्षा ग्रहण की और उसी शिक्षा के दम पे कहलाए वो भारतीय संविधान के पिता यानी फादर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, और वो बने आज़ाद भारत के पहले कानून मंत्री। यानी आज हम बात करेंगे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में। हम आपको बता दें, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में हुआ था, इसलिए भारत सरकार हर साल 14 अप्रैल को मनाती है डॉक्टर अंबेडकर की जयंती। और इसी सिलसिले में Haryana exam A to Z की टीम ने इस अवसर पर 12 अप्रैल, 13 अप्रैल और 14 अप्रैल तीन सेशन आएंगे, जिसमें हम आपको बताएंगे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के जीवन के बारे में विस्तार से, कब उनका जन्म हुआ, क्या योगदान था, और साथ ही बताएंगे कब और किन परिस्थितियों में उन्होंने बौद्ध धर्म अपनाया और आज प्रेजेंट में क्या महत्व है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का। चलो इसी सिलसिले में स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन और पहला सेशन। हम आपको बता दें, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में मध्य महू, जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है, वहाँ हुआ था। हम आपको बता दें, 14 अप्रैल 2022 को राष्ट्र द्वारा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 132वीं जयंती मनाई जाएगी। डॉक्टर अंबेडकर एक समाज सुधारक, न्यायविद, अर्थशास्त्री, लेखक, बहुभाषाविद यानी कई भाषाओं के जानकार, विद्वान और विभिन्न धर्मों के विचारक थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इनका जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में महू प्रांत में मध्य प्रदेश में हुआ था। उन्हें यानी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को father of constitution, father of Indian constitution यानी भारतीय संविधान के पिता के रूप में भी जाना जाता है और वो भारत के पहले कानून मंत्री थे। वह संविधान निर्माण के मसौदा समिति के अध्यक्ष थे, यानी उस समिति के अध्यक्ष थे जिसने भारतीय संविधान का ड्राफ्ट तैयार किया था। वे प्रसिद्ध राजनेता थे। उन्होंने दलितों और अन्य सामाजिक रूप से पिछड़े वर्गों के अधिकार की लड़ाई ली। वो आजीवन वो दलित, पिछड़ों और सामाजिक रूप से पिछड़े लोगों के लिए लड़ाई लड़ते रहे। उन्होंने मार्च उन्नीस सौ सत्ताईस में हिंदुओं के खिलाफ महाड़ सत्याग्रह का भी नेतृत्व किया। 1926 में म्युनिसिपल बोर्ड ऑफ महाड़, जो कि महाराष्ट्र में सभी समुदायों हेतु तालाबों का उपयोग करने से संबंधित आदेश पारित किया। इससे पहले अछूतों को महाड़ में तालाब के पानी का उपयोग करने की अनुमति नहीं थी, यानी इसी महाड़ सत्याग्रह के बाद वहाँ के म्युनिसिपल बोर्ड ने यह अनुमति दी कि वहाँ के तालाबों में अब अछूतों को भी महाड़ के तालाब में पानी का उपयोग करने की अनुमति मिलेगी। उससे पहले अनुमति नहीं थी। इसके अलावा उन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन यानी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भाग लिया।
वर्ष 1932 में डॉक्टर अंबेडकर ने महात्मा गांधी के साथ पुनः समझौता पर हस्ताक्षर किए, जिससे उन्होंने दलित वर्गों हेतु पृथक निर्वाचन मंडल की मांग के विचार को छोड़ दिया। हालाँकि प्रांतीय विधानमंडलों में दलित वर्गों के लिए सुरक्षित सीटों की संख्या अब इकहत्तर से बढ़कर एक कर दी गई थी। इसके अलावा वो केंद्रीय विधानमंडल में दलित वर्गों की सुरक्षित सीटों की संख्या में 18 प्रतिशत की वृद्धि की गई उनके उनके कारण। इसके अलावा आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना के लिए जिस कमीशन का, जिस कमीशन की नियुक्ति हुई थी, हिल्टन यंग कमीशन, उन्होंने उन्होंने उसमें भी उन्होंने अहम योगदान निभाया। हमने आपको बताया आज डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में। ये HARYANA EXAM A to Z का पहला सेशन।